Hello everyone, welcome to back my YouTube channel Nursing Beat. Today I am going to discuss about neurological disorder means related to mind disorder that is Parkinson disease. आज हम पार्किंसन डिसीज़ के बारे में डिस्कस करेंगे, जिसको हम साइकेट्रिक डिसऑर्डर भी बोलते हैं। ये मोस्टली जो होती है ओल्ड एज में होती है। सबसे पहले हम इसकी डेफिनेशन के बारे में डिस्कस करेंगे कि जो पार्किंसन डिसीज़ होती है वो होती क्या है, कौन कौन से इसके पॉजिटिव फैक्टर होते हैं, किसके कारण होती है, अगर हो जाए तो इसके symptoms कौन कौन से होते हैं और इससे हम कैसे इसको ट्रीटमेंट कर सकते हैं, कौन कौन से जो मेडिकल थेरेपी होगी, मेडिकल ट्रीटमेंट हो गया, जहाँ फिजिकल थेरेपी के साथ हम इसको कैसे हील कर सकते हैं, ट्रीट कर सकते हैं। First of all, I talking about its definition. It is a degenerative disease occur due to degeneration of the dopamine producing cell in the substantia nigra, which result in dopamine deficiency, most often develop in old age. जो पार्किंसन डिसीज होती है वो किस में डेवलप होती है, ओल्ड एज में डेवलप होती है। और इसमें होता मेनली क्या है कि जो डोपामिन की प्रोडक्शन होती है वो डिक्रीज होने लगती है, उसकी जो प्रोडक्शन होती है वो डीजनरेटिव होने लगती है, मींस प्रॉपरली प्रोडक्शन नहीं होती, तो उसके साथ पेशेंट को पार्किंसन डिसीज होती है। और जो डोपामिन की प्रोडक्शन होती है उसके बारे में मैं डिस्कस करूँगी कि ये क्या होती है। जो ब्रेन का पार्ट होता है मिड ब्रेन, उसमें क्या होता है कि सब्सटेंशिया नाइग्रा होता है। सब्सटेंशिया नाइग्रा में क्या होता है, डोपामिन की प्रोडक्शन होती है। इसमें मेनली क्या होता है कि जब पार्किंसन डिसीज होती है किसी को, वहाँ पर क्या हो जाता है कि डोपामिन की जो प्रोडक्शन होती है वो डीजनरेशन होनी स्टार्ट हो जाती है, डिमिनिश्ड हो जाती है, डिस्ट्रक्शन होती है, तो उसके साथ पेशेंट को हम कह सकते हैं कि पेशेंट को पार्किंसन डिसीज हुई है। Then it's causative factor, अब हम इसके कारण के बारे में बात करेंगे। जो पार्किंसन डिसीज हुई है उसके कौन-कौन से कॉजेटिव फैक्टर हैं। जो फर्स्ट है वो एक्चुअली में अननोन है, मीन्स प्रॉपरली इसका जो कॉजेटिव फैक्टर है वो फाइंड आउट नहीं हुआ। और दूसरे जो कॉजेटिव फैक्टर है वो केमिकल पॉइजनिंग। अगर कोई पर्सन लॉन्ग टाइम से किसी एरिया में काम करता है जहाँ पर वो कंटिन्यूसली किसी केमिकल एक्सपोजर में बार बार आ रहा है, तो उसके कारण भी क्या होगा, अगर वो पॉइजनिंग को, केमिकल पॉइजनिंग को इनहेल करेगा, अपनी बॉडी में इनहेल कर लेगा, तो उसके साथ क्या होगा कि जो डोपामिन की प्रोडक्शन है, सब्सटेंशिया नाइग्रा में डोपामिन की जो प्रोडक्शन है वो डिस्ट्रक्शन हो जाएगी, उसकी प्रॉपरली नहीं होगी, तो उसके कारण भी पेशेंट को हम कह सकते हैं कि पार्किंसन डिसीज हो सकती है।
Next is head injury. Road accident में जहाँ किसी होम में कोई फॉल हुआ हो, बेड से फॉल हुआ हो, उसके कारण उसके हेड को अगर हिट हो जाए तो उसके कारण भी क्या हो सकता है, मिड ब्रेन में जो सब्सटेंशिया नाइग्रा होता है उसमें डोपामिन का लेवल डिमिनिश्ड हो सकता है। नेक्स्ट इज फैमिली हिस्ट्री. अगर किसी की फैमिली की हिस्ट्री में कोई पार्किंसन डिसीज हुई है तो वो वन जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसमिट हो सकती है through the genes. Next is genetic factor. Same genetic factor जैसे जीन्स में जीन्स जो होते हैं वो ट्रांसमिट होते हैं पेरेंट्स से उसके ऑफ स्प्रिंग में, मीन्स अब उसके जो बेबी होते हैं चाहे वो डॉटर हो सन हो, तो उसमें वो जो उसके जो जीन्स होते हैं वो पार्किंसन डिसीज की जो है वो ट्रांसमिट हो सकती है वन, वन से, जैसे उसके पेरेंट्स से उसके ऑफ स्प्रिंग तक। Next is pathophysiology. Pathophysiology में हम बात करेंगे कि जो पार्किंसन डिसीज होती है पेशेंट को उसमें क्या-क्या होता है, कैसी होती है, कौन-कौन से पॉजिटिव फैक्टर के साथ जो पेशेंट की बॉडी है वो कैसे रिएक्ट करती है। सबसे पहले due to the causative factor, कोई भी due to the causative factor कह सकते हैं कि चाहे वो केमिकल पॉइजनिंग हो, हेड इंजरी हो, फैमिली हिस्ट्री हो, कोई भी कारण हो, उसके बाद क्या होगा, डोपामिन सेल्स का जो लेवल होता है, जो प्रोडक्शन होती है वो डिस्ट्रॉय होनी स्टार्ट हो जाती है। और अगर वो डिस्ट्रॉय होगा तो उसके साथ क्या होगा, डोपामिन की डेफिशिएंसी हो जाएगी, मीन्स पेशेंट को उसकी कमी हो जाएगी। अगर डोपामिन की डेफिशिएंसी हो तो उसके साथ क्या होगा, एबनॉर्मल कंडक्शन ऑफ इम्पल्सिस और सिग्नल फ्रॉम ब्रेन। मोस्टली क्या होता है कि जो डोपामिन होता है वो न्यूरोट्रांसमीटर होता है। न्यूरोट्रांसमीटर क्या करते हैं कि जो नर्व इम्पल्सिस होती हैं, जो हमें फील होता है, उसको एक दूसरे से वो कनेक्ट होती है, एक्सॉन होते हैं और वो एक दूसरे से कनेक्ट होती है, वो मैसेज को कन्वे करती है। तो डोपामिन का इसे सेम होता है जो, जो फंक्शन होता है। तो इसमें क्या होता है कि अगर डोपामिन की डेफिशिएंसी हो तो उसके साथ क्या होगा कि जो इम्पल्सिस की कंडक्शन होती है, जो सिग्नल लेके आते हैं ब्रेन से बॉडी तक, उसमें कोई प्रॉब्लम आ सकती है। तो उसके साथ क्या होगा कि पेशेंट के जो मसल्स पर कोई कंट्रोल नहीं रहेगा, पेशेंट का जो गेट होता है, जो चाल होती है, उसकी तुरने का स्टाइल होता है, वो भी चेंज हो जाएगा। उसकी जो मूवमेंट होती है वो काफ़ी लो हो जाएगी, स्लो हो जाएगी, मीन्स वो प्रॉपरली वॉक नहीं कर सकता। ये मोस्टली जो प्रॉब्लम होती है वो ओल्ड एज में होती है पेशेंट को। Next is sign and symptoms of Parkinson disease. Parkinson disease में कौन-कौन से सिम्टम शो होते हैं? जब पार्किंसन डिसीज होती है, जब डोपामिन का लेवल लो होता है तो कौन-कौन से सिम्टम शो होते हैं?
इसमें जो थ्री कार्डिनल फीचर्स होते हैं वो होते हैं ट्रेमर्स। पेशेंट को ट्रेमर्स होंगे। ट्रेमर का मतलब होता है कि उसके जो हाथ होते हैं, पैर होते हैं, वो मुड़ने स्टार्ट हो जाते हैं उसकी बॉडी की तरफ। रिजिडिटी हो जाती है, बहुत ज़्यादा हार्डनिंग हो जाती है उसकी बॉडी, स्टिफनेस होती है मीन्स बॉडी में। और ब्रेडिकाइनेजिया, ब्रेडिकाइनेजिया का मतलब होता है कि उसमें उसकी जो मूवमेंट्स होती हैं, जैसे वो चलता कैसे है, वो काफ़ी एबनॉर्मल हो जाती है, इसको बोलते हैं ब्रेडिकाइनेजिया। अगर हम अदर symptoms की बात करें तो पेशेंट को इसमें मोनोटोनस स्पीच होगी कि पेशेंट प्रॉपरली बात नहीं कर पाएगा, एक ही वो उसकी टोन में बात करेगा, कह सकते हैं कि उसमें उसमें कोई भी हाव भाव नहीं होंगे, वो एक ही टोन में बात करेगा। नेक्स्ट is स्टफलिंग गेट, उसका जो चाल होती है, उसकी जो पोजीशन होती है वो काफ़ी एबनॉर्मल हो जाएगी, प्रॉपरली वॉक नहीं कर पाएगा। अगर वॉक करेगा तो वो एबनॉर्मल होगी, नॉर्मल वो वॉक नहीं करेगा। तो next is mask like face, ऐसे दिखेगा कि उसके फेस पे कोई एक्सप्रेशन ही नहीं है। जब हम नॉर्मल पर्सन जो बात करते हैं, हम क्या करते हैं, अपनी बॉडी मूवमेंट तो करते ही करते हैं, साथ साथ हम अपने फेस के एक्सप्रेशन देते हैं, आईब्रो रेज करते हैं, तो उसके जो फेस में कोई हमें आ, कोई भी मूवमेंट नहीं होगी, बिल्कुल मास्क लाइक होगा, जैसे मास्क पहना हो किसी ने। नेक्स्ट is dysphagia, कि मीन्स प्रॉपरली वो स्वॉलो नहीं कर सकता फूड को। Next is next is loss of coordination and balance, उसका जो बॉडी का बैलेंस होता है वो प्रॉपरली नहीं होगा। नॉर्मल पर्सन क्या करता है कि जब वॉक करता है वो बिल्कुल उसकी ठीक होती है, एक पैर के बाद वो दूसरा जो पैर होता है वो वॉक के लिए अपना रखता है। पर इसमें क्या होता है कि नॉर्मली उसकी जो चाल चाल होती है, जो उसका गेट होता है, उसमें कोई बैलेंस ही नहीं रहता, वो इधर उधर गिर भी सकता है। Next is hand writing become smaller, उसकी जो हैंड राइटिंग है वो अच्छी नहीं होगी। नेक्स्ट is slurred speech, उसकी जो स्पीच होती है वो काफ़ी स्लर्ड होगी, मीन समझ नहीं आएगी कि वो क्या बोल रहा है, अन मतलब उसको मतलब हम अंडरस्टैंड नहीं कर सकते। नेक्स्ट is diagnosis, अगर किसी को पार्किंसन डिसीज हुई है तो हम उसको कैसे जज कर सकते हैं, कैसे उसको डायग्नोज करेंगे कि पेशेंट को ये प्रॉब्लम हुई है। सबसे पहले तो हम पेशेंट की हिस्ट्री कलेक्शन करेंगे। हिस्ट्री कलेक्शन में हम देख सकते हैं कि पेशेंट की जो डिसीज़ हुई है वो उसको फैमिली से तो नहीं हुई, मीन्स फैमिली हिस्ट्री तो नहीं है, जेनेटिक फैक्टर तो नहीं है, जीन्स के जीन्स के थ्रू उसकी जो डिसीज़ है वो ट्रांसमिट तो नहीं वन जनरेशन से दूसरी जनरेशन में, ये हम प्रॉपरली हिस्ट्री में पूछ सकते हैं। पेशेंट को हेड इंजरी तो नहीं हुई थी।
पेशेंट कोई प्रीवियसली मेडिसिन तो नहीं ले रहा। अगर कोई पेशेंट कंटिन्यूसली कोई मेडिसिन ले रहा है उसके साथ साइड इफेक्ट भी हो सकता है, डोपामिन पर रिएक्शन हो सकता है, तो उसके साथ पेशेंट की जो डोपामिन की प्रोडक्शन होती है मिड ब्रेन में वो डिमिनिश्ड हो जाएगी, डिस्ट्रक्शन हो जाएगी, उसकी प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। डोपामिन का जो मेन फंक्शन होता है वो नहीं करेगा, अपना फंक्शन करना बंद कर दे सकता है। इसलिए हम पेशेंट से उसके प्रीवियसली हिस्ट्री उसकी पूछते हैं। Next is physical examination. Physical examination में हम पेशेंट का जो आ, देखेंगे कि कितना उसको रिजिडिटी होती है, उसकी बॉडी का एनर्जी चेक करेंगे, उसकी जो मोशन, जो उसका जो गेट होता है उसको हम चेक करेंगे, उसकी जो बैलेंस होता है, कोऑर्डिनेशन होता है उसको हम चेक कर सकते हैं इसमें कि मीन्स प्रॉपरली उसको हेड टू टो हम एग्जामिनेशन करेंगे पेशेंट का प्रॉपरली। मोस्टली इसमें क्या होता है कि जो मसल्स होते हैं वो काफ़ी वीक हो जाते हैं। अगर मसल्स वीक होंगे तो उसका जो एबनॉर्मल गेट हो जाएगा, मीन्स उसकी जो चाल है वो प्रॉपरली नहीं होगी, तो उसके साथ पेशेंट को काफ़ी प्रॉब्लम हो सकती है। जो हम इसमें हिस्ट्री कलेक्शन में पूछ सकते हैं और फिजिकल एग्जामिनेशन खुद करके हम head to toe examination find out कर सकते हैं। Second diagnosis is CT scan और एमआरआई। इसमें हम पेशेंट के जो ब्रेन का, हेड का क्या करेंगे, सीटी स्कैन करेंगे, एमआरआई करेंगे, ताकि हमें डीपली जो स्ट्रक्चर होता है हार्ट का उसके बारे में हम पता कर सकें। नेक्स्ट is levodopa. Levodopa में क्या करते हैं कि पेशेंट को हम मेडिसिन देते हैं लीवोडोपा। अगर हम पेशेंट को लीवोडोपा मेडिसिन देते हैं तो अगर पेशेंट के मसल्स में कोई स्टेबलाइजेशन आए देने के बाद, तो उसके साथ हम कह सकते हैं कि पेशेंट को जो parkinson's disease है वो हुई है। Next is medical management. There is no cure for Parkinson disease but the symptoms may be relieved by medical therapy and physical therapy. Mean इसमें कह सकते हैं कि इसका वो जो मेनली ट्रीटमेंट होता है वो हम इसको क्योर नहीं कर सकते, बट अगर हम इसके साइन एंड symptoms की बात करें तो वो हम इसके उसको में रिलीव कर सकते हैं। जैसे उसको ट्रेमर आ रहे हैं, रिजिडिटी हो रही है, उसको मसल्स को जो प्रॉब्लम आ रही है, मीन्स थोड़ा बहुत जो हम उसको चेंज कर सकते हैं। तो उसके लिए हम पेशेंट को सबसे पहले क्या करेंगे, मेडिकल थेरेपी प्रोवाइड करेंगे। मेडिकल थेरेपी में पेशेंट को हम लिवोडोपा प्रोवाइड कर सकते हैं, जो जो क्या होता है कि डोपामिन का प्रिकर्सर होता है। तो उसके साथ क्या होगा, अगर तो हम पेशेंट को सिंगल डोपामिन लिवोडोपा देते हैं तो उसके साथ क्या होगा कि वो प्रॉपरली वर्क नहीं करेगा। अगर हम पेशेंट को इसके लिवोडोपा के साथ पेशेंट को कार्बिडोपा देते हैं तो उसके साथ क्या होगा, कॉम्बिनेशन मेडिसिन के साथ ये प्रॉपरली क्या करेगी, ब्लड ब्रेन बैरियर को क्रॉस करके प्रॉपरली इफेक्ट देगी पेशेंट को। अगर तो हम लिवोडोपा सिंगल देते हैं तो ये क्या होता है कि ये जो ब्लड ब्रेन बैरियर होता है बॉडी में, वो उसको क्रॉस नहीं कर पाता, तो इसलिए हम पेशेंट को कॉम्बिनेशन में लीवोडोपा के साथ क्या देंगे, कार्बिडोपा। तो इसके साथ क्या होगा कि ये प्रॉपरली वर्क भी करेगा। नेक्स्ट सेकंड हम क्या करेंगे मेडिकल ट्रीटमेंट में, फिजिकल थेरेपी। पेशेंट को इसमें हम एक्सरसाइज प्रोवाइड कर सकते हैं। अगर तो पेशेंट हॉस्पिटलाइज्ड है, मीन्स जैसे कि साइकेट्रिक हॉस्पिटल होते हैं, वहाँ पर अगर पेशेंट है, कोई बार क्या होता है कि होम में भी उसकी केयर करते हैं, मीन्स डिपेंड करता है कि पेशेंट कहाँ पर है, वहाँ पर ही हम पेशेंट को एक्सरसाइज प्रोवाइड करेंगे। और इसमें हम पेशेंट को फिजिकल एक्सरसाइज के बारे में बताएंगे कि मसल टोन को कैसे हम हील कर सकते हैं, कैसे हम उसको ठीक कर सकते हैं। अम, इसमें हम एक्टिव एक्सरसाइज के बारे में भी बता सकते हैं, अगर तो पेशेंट विलिंग है आप कर सकता है। तो दूसरी क्या होती है, पैसिव एक्सरसाइज। इसमें डिफरेंस होता है, एक्टिव एक्सरसाइज तो वो होती है जो पेशेंट खुद कर पाए, और पैसिव एक्सरसाइज वो होती है जो पेशेंट खुद ना कर पाए, दूसरा उसकी हेल्प करे असिस्टेंस के थ्रू जो एक्सरसाइज होती है उसको बोलते हैं passive exercise. Next is speech therapy. इसमें parkinson's disease में क्या होता है कि पेशेंट की जो स्पीच होती है वो स्लर्ज हो जाती है, मीन्स प्रॉपरली उसकी जो प्रोनाउंसिएशन होती है वो प्रॉपरली नहीं होती, हम अंडरस्टैंड नहीं कर पाते, तो हम इसमें पेशेंट को स्पीच थेरेपी प्रोवाइड कर सकते हैं, मसल थेरेपी प्रोवाइड कर सकते हैं ताकि पेशेंट की जो प्रॉब्लम है उसको ठीक किया जा सके। So it's all about the Parkinson disease. सबसे पहले मैंने इस, इसके बारे में बताया कि parkinson's disease क्या होती है, इसके causative factor, pathophysiology, sign and symptoms, diagnostic evaluation and its medical management. So I hope you understood my topic. If any query related to my topic then ask me in comment section.